मैं जानता हूँ कि 2021 बहुत सारे लोगों के लिए बहुत टफ गुजरा है बहुत सारे परिवार के लोगों ने अपने किसी निकटतम रख्ती को खोया है बहुत सारे लोगों ने अपनी जॉब्स कोई है बहुत सारे students को examination में problem face करने को मिली और पूरा का पूरा साल students अपने घर पे ही classes लेते पाए गए Students का बाहर जाना बंद हो गया, family outing बंद हो गई COVID-19 के कारण पूरी की पूरी दुनिया में एक ठहरावस आ गया मैं जानता हूँ कि 2021 बाट टफ रहा मैं उमीद करता हूँ कि 2022 हम सब की जिन्दगी का सबसे बहतरीन साल साबित हो इश्वर हम सब को चुनौती देता है कौन उस चुनौती से बाहर निकलेगा ये एक बहुत बड़ी चुनौती है मैं जानता हूँ 2021 की चुनौती बहुत सारे लोगों के लिए बहुत डिफिकल्ट रही लेकिन उमीद करता हूँ कि 2022 का आरम बहुत शानदार तरीके से आप करे सिर्फ एक ही बात आज कहना चाहता हूँ 2021 की पूर संधिया को कि 2022 की शुरुआत में अगर कोई रेजलूशन आप बनाना चाहते हैं तो सिर्फ एक रेजलूशन बनाएं कि 2022 में कोई रेजलूशन ना बनाएं जी हाँ मैं रिपीट करता हूँ 2022 में आप कोई रेजलूशन ना बनाएं शुरुआत में ही बहुत सारे लोग resolution बनाएंगे कि मैं जिम जाओंगा, मैं किताबें पढ़ूँगा, मैं वर्काउट करूँगा, मैं ऐसा करूँगा, मैं वैसा करूँगा और 15-20 जैनवरी आते आते सबके resolution ठंडे बस्ते में चले जाते हैं मैं चाहता हूँ कि आप ये गलती ना करें, आप सिरफ एक काम करें जो आपको पहले से मालूम है अपने जीवन में उसको implement करना शुरू करें 2022 दिसंबर में आप खुद को कहां देखना चाहते हैं उसको visualize करें और पूरे साल उस परचाई का पीछा करें जो आप होना चाहते हैं 2022 दिसंबर मैं परमपिता परमेश्वर से कामना करता हूँ कि 2022 आपकी जिन्दगी का सबसे बहतरीन साल साबित है